एब्सोल्यूट एडवांटेज अर्थात निरपेक्ष लाभ की स्थिति सामान्य रूप से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की स्थिति को बतलाती है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में जब एक देश को दोनों ही वस्तु के उत्पादन में दूसरे देश की तुलना में कुशलता प्राप्त होती है तो उसे निरपेक्ष लाभ की स्थिति देते हैं। एग्जाम उदाहरण के लिए हमने माना कि 100 श्रम से 100 श्रम की इकाई से अमेरिका कपड़ा बनाता है तो 200 मीटर कपड़ा बनता है और शराब बनाता है तो भी 200 बोतल शराब वह बना सकता है। जबकि भारत में उन्नीस सौ श्रम से अगर हम कपड़ा बनाते हैं तो 180 मीटर कपड़ा बन सकता है और शराब बनाते हैं सौ श्रम से तो वह 150 बोतल शराब ही बना पाते हैं। तो ऐसी स्थिति में 100 श्रम की इकाई का प्रयोग करने पर अमेरिका को दोनों ही वस्तु के उत्पादन में लाभ है। अगर वह 100 श्रम से कपड़ा बनाता है तो भारत की तुलना में 20 मीटर कपड़ा ज़्यादा बना पाता है और अगर वह शराब बनाता है तो भारत की तुलना में 50 बोतल शराब ज़्यादा बना पाता है। ऐसी स्थिति को निरपेक्ष लाभ की स्थिति कहते हैं, जिसमें दोनों ही वस्तु के उत्पादन में अमेरिका भारत की तुलना में श्रेष्ठ है।